तो हे फ्रेंड्स, आप भी बनाना चाहते हो अपने घर में एकदम लजीज चिली पनीर, वो भी मेरे स्टाइल में, एकदम ज़बरदस्त स्टाइल में और टेस्टी और मज़ेदार। और इस वीडियो में पूरा बने रहे क्योंकि बहुत ही मज़ा आने वाला है इस वीडियो में चिली पनीर के साथ। तो पूरे वीडियो में बने रहे।
तो hey guys, welcome back to my channel Chandan Haldar food blogging में आपका स्वागत है फिर से। तो मैं आज बनाऊंगा चिली पनीर, वो भी मेरे स्टाइल में। भाई बहुत मज़ा आएगा और पूरे वीडियो में बने रहे क्योंकि ये चिली पनीर एकदम अलग होने वाला है, बहुत डिफरेंट होने वाला है। तो गाइस इस पूरे वीडियो में बने रहे। और मैंने यहाँ पर अपना सारा वेजिटेबल काट लिया है। मैंने यहाँ पर सबसे पहले शिमला मिर्च, एक शिमला मिर्च मैंने बारीक करके, मतलब मीडियम तरीके से मैंने काट के एकदम चॉप कर लिया। उसके बाद मैंने प्याज को बढ़िया तरीके से काट लिया है। और यह है प्याज की कली। और यह मैंने लिया है किसान सॉस, ये मैंने बारीक करके लहसुन को बढ़िया बढ़िया तरीके से काट लिया। उसके बाद मैंने गार्लिक को एकदम बारीक करके काट लिया। उसके बाद मैंने लिया चार हरी मिर्च। और यहाँ मैंने सबसे पहले मैंने ये विनेगर लिया है, ये अजीनोमोटो, ये है सोया सॉस और ये है कॉर्नफ्लोर। और यहाँ मैंने लिया है काली मिर्च का पेस्ट, सॉरी पाउडर। और यहाँ मैंने लिया है पनीर, पूरा दो सौ ग्राम पनीर। तो मैं किस तरीके से बनाऊंगा गाइस, पूरे वीडियो में बने रहे। तो मैं सबसे पहले थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी लगा के पनीर में, उसके बाद मैं बढ़िया तरीके से इसे फ्राई कर लूँगा। तो सबसे पहले मैं तवे के ऊपर डाल दूँगा रिफाइंड ऑयल। बढ़िया तरीके से पनीर को फ्राई कर लूँगा। अब जब तक पनीर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक मैं इसे बढ़िया तरीके से धीमी आंच में फ्राई कर लूँगा। अब मैंने बिठा दिया एक कढ़ाई। अब कढ़ाई को मैं अच्छे से गर्म करूंगा और साइड में हो रहा है पनीर फ्राई। अब मैं बनाता हूँ एकदम ज़बरदस्त तरीके से चिली पनीर। तो गाइस पूरे वीडियो में बने रहे। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। मैं अब इसमें डाल दूंगा रिफाइंड ऑयल। बस इतना ही रिफाइंड ऑयल डालूंगा। उसके बाद इस रिफाइंड तेल को मैं ज़बरदस्त तरीके से गर्म करूंगा। हाँ, रिफाइंड हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। मैं इसमें डाल दूंगा अदरक। अब मैं इसमें डाल दूंगा बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। उसके बाद मैं डाल दूंगा हरी मिर्च और इसे बड़े तरीके से मिला लेंगे। गाइस पूरे वीडियो में बने रहे, मज़ा बहुत आने वाला है। हाँ, मैं खा के भी दिखाऊंगा कितना टेस्टी बना है। अब मैं डाल दूंगा ऊपर से शिमला मिर्च। अब मैं डालूंगा इसमें प्याज।
इसे बढ़िया तरीके से फ्राई करूंगा। जैसा गोल्डन ब्राउन अदरक और लहसुन हो चुका है वैसे ही थोड़ा सा हल्का फ्राई कर लूंगा मैं बढ़िया तरीके से एकदम। अब मैं उसके बाद डाल दूंगा इसमें अजीनोमोटो, एकदम हल्का दूंगा बस, ज़्यादा अजीनोमोटो मैं दूंगा नहीं। उसके बाद डाल दूंगा ये विनेगर। उसके बाद मैं डाल दूंगा इसमें सोया सॉस। अब मैं इसमें डाल दूंगा काली मिर्च पाउडर और उसके बाद सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट स्वाद अनुसार नमक। ज़्यादा नमक दूंगा नहीं, मैंने इसमें अजीनोमोटो दिया है, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा नमक की कमी पूरा कर देता है अजीनोमोटो में। और मैं इसमें डाल दूंगा कॉर्नफ्लोर का पानी, जो इसमें ग्रेवी को गाढ़ा करने का काफ़ी बेस्ट है, मतलब बहुत बढ़िया ग्रेवी बनती है इससे। अभी देखना गाइस कुछ चमत्कार होगा, पूरे वीडियो में बने रहे। एकदम तुरंत ही ग्रेवी गाढ़ा हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूंगा टमाटो केचप। अब मैं इसमें ऐड करूंगा टमाटो केचप। मेरे को थोड़ा टमाटो केचप थोड़ा ज़्यादा पसंद है, इस चक्कर में मैंने इतना सारा डाला है। आप भी चाहो आप कम भी डाल सकते हो, ज़्यादा भी डाल सकते हो। गाइस आप भी इस तरीके से अपने घर पे अगर Chilli Paneer बना के खाओगे ना गाइस, सच बताओ अपना उंगली चाटते रह जाओगे। इतना टेस्टी बनता है, इतना टेस्टी बनता है कि क्या बताऊं। अगर बना के नहीं खाओगे ना तो पता भी नहीं चलेगा कितना टेस्टी बनता है। एकदम बढ़िया तरीके से मैं इसे मिक्स कर लेता हूँ। और फाइनली इसके अंदर जाएगा भी मेरा गोल्डन फ्राई किया हुआ Paneer. थोड़ा थोड़ा जल भी गया था इसमें, मैं साथ में मिक्स कर देता हूँ इसे।
हाय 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 हाय, क्या लग रहा है Chilli Paneer मेरा यार। खुशबू खुशबू ने तो घायल कर दिया मुझे। हाय हाय हाय, क्या ग्रेवी बनी है यार। सच बताऊं रेस्टोरेंट फेल है, पूरा रेस्टोरेंट फेल। पता नहीं मैं अपनी रेसिपी की खुद तारीफ क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे खुद खाने में अच्छा लगता है तभी मैं तारीफ करता हूँ। अब इसे मैं मात्र दो से तीन मिनट पकाऊंगा, उसके बाद इसमें ऊपर से प्याज की गार्निशिंग करके मैं इसमें डाल दूंगा। तो फ्रेंड्स फाइनली मेरा Chilli Paneer बन के रेडी, और मैं ऊपर से एकदम प्याज की कलियों की गार्निशिंग करके सर्व करूंगा। भाई इतना सुंदर लग रहा है ना देखने में, और गाइस बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाए। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं, और प्लीज़ मुझे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सपोर्ट करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे नए नए डिशेस बना के लाते रहूँगा। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, बाय।